Hello friends, welcome to TradingHunnar. अभी आप हमारा डिस्क्लेमर देख रहे हैं, जो कि आप हमारी वेबसाइट www.tradinghunnar.com पर भी देख सकते हैं। आज हम इस वीडियो में power finance corporation limited का फंडामेंटल एनालिसिस करेंगे। हम fundamental analysis करेंगे Piotroski score के through. Piotroski score professor Joseph Piotroski द्वारा डेवलप किया गया है, जो कि स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर थे। उन्होंने ये स्कोर 9 क्राइटेरिया के आधार पर डेवलप किया है और यदि कोई कंपनी ये क्राइटेरिया फुलफिल करती है तो उसको हर क्राइटेरिया में एक पॉइंट मिलता है। इस तरह से कोई भी कंपनी मैक्सिमम 9 पॉइंट्स ले सकती है और यदि कोई कंपनी किसी क्राइटेरिया में फेल होती है तो उसको हम 0 पॉइंट देते हैं। ये जो एनालिसिस हम कर रहे हैं ये मार्च 2020 को खत्म हुए फाइनेंशियल ईयर के बेसिस पर कर रहे हैं, यानी कि ये एक एनुअल fundamental analysis है और जहां भी हमको ज़रूरत होगी वहां पर हम FY 2019 से इसके फिगर्स को कंपेयर करेंगे। इसलिए ये जो फंडामेंटल एनालिसिस है ये एनुअल बेसिस का है और यदि कोई कंपनी 7, 8 या 9 पॉइंट्स लाती है तो वो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग मानी जाती है और यदि कोई कंपनी 4, 5 या 6 लाती है उसे हम एवरेज की कैटेगरी में रखते हैं और यदि कोई कंपनी 0, 1, 2 या 3 मार्क्स लाती है तो वो फंडामेंटली पुअर कंपनी मानी जाती है। तो हम यहाँ पर शुरू करते हैं इसका एनालिसिस, जिसमें कि हम फर्स्ट कैटेगरी में लेंगे प्रॉफिटेबिलिटी, जिसमें 4 क्राइटेरिया होते हैं। कौन कौन से वो क्राइटेरिया होते हैं हम देखते हैं। यहाँ पर पहला क्राइटेरिया होता है पॉजिटिव नेट इनकम। हम देखेंगे कि क्या कंपनी की पॉजिटिव नेट इनकम है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि कंपनी ने 9,455.82 करोड़ की एक नेट इनकम जनरेट की है, जैसा कि आप यहाँ पर रिकॉर्ड में देख रहे हैं। यहाँ पर ये जो आपको हम डाटा दिखा रहे हैं ये आप moneycontrol.com की साइट पर भी देख सकते हैं, जिसमें पहला कॉलम मार्च 2020 फाइनेंशियल ईयर का है और दूसरा कॉलम मार्च 2019 का है। तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि कंपनी ने 9,455.82 करोड़ की नेट इनकम जनरेट की है, यानी कंपनी ने इस क्राइटेरिया को फुलफिल किया है। तो यहाँ पर हम कंपनी को एक पॉइंट देते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं अपने दूसरे क्राइटेरिया की तरफ, जहां पर हमें चाहिए है पॉजिटिव रिटर्न ऑन एसेट, यानी कि रिटर्न ऑन एसेट पॉजिटिव होना चाहिए। तो देखते हैं कि कंपनी ने क्या किया है। यहाँ पर company return of asset company का करंट ईयर में यानी मार्च 2020 में 1.02 है, जो कि आप यहाँ पर डाटा में देख सकते हैं। तो यहाँ पर हम कंपनी को एक पॉइंट देते हैं क्योंकि ये इसने क्राइटेरिया फुलफिल किया है। अब हम आते हैं अपने तीसरे क्राइटेरिया पर, जो कि है पॉजिटिव ऑपरेटिंग कैश फ्लो।
हम देखते हैं कि क्या कंपनी ने operating cash flow positive generate किया है या नहीं। तो यहाँ पर अफसोस है कि कंपनी का जो कैश फ्लो है वो निगेटिव है 42,689, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं 42,689.90 करोड़ का इसका जो कैश फ्लो है वो निगेटिव में है, इसलिए यहाँ पर कंपनी को मिलता है 0 पॉइंट, क्योंकि ये क्राइटेरिया उसने फुलफिल नहीं किया है। अब हम देखते हैं प्रॉफिटेबिलिटी कैटेगरी की लास्ट क्राइटेरिया, जो कि है cash flow from operations greater than net income. हमें यहाँ पर एक चीज देखनी है कि अब ये जो क्राइटेरिया है ये थोड़ा सा ट्रिकी क्राइटेरिया है और इसमें हमको देखना है कि cash flow from operations greater than net income, यानी कि जो हमने अभी तीसरे पॉइंट में देखा था ऑपरेटिंग कैश फ्लो वो नेट इनकम से ज्यादा होना चाहिए। लेकिन जैसा कि आप जानते हैं इस कंपनी ने ऑलरेडी एक नेगेटिव कैश फ्लो जनरेट किया है, तो इसमें इसको वैसे भी 0 मार्क्स ही मिलेगा, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, क्योंकि इसने यहाँ पर नेगेटिव कैश फ्लो जनरेट किया है और इसकी जो इनकम है वो पॉजिटिव है, जबकि होना इसका उल्टा चाहिए था, इसलिए हम यहाँ पर इसको 0 पॉइंट देते हैं। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि power finance corporation को प्रॉफिटेबिलिटी में 2 पॉइंट्स ही मिलते हैं और इस तरह से हम देख रहे हैं कि जो पहला राउंड है Piotroski score का, इसमें इसको मिल रहे हैं 2 पॉइंट्स। अब हम आगे बढ़ते हैं और हम आगे बढ़ के अपने दूसरी कैटेगरी को लेते हैं जो कि है लीवरेज। इसमें 3 कैटेगरीज हैं, इसमें 3 क्राइटेरिया है। देखते हैं एक एक क्राइटेरिया को। पहला क्राइटेरिया है lower ratio of long term debt, यानी कि जो लॉन्ग टर्म डेप्ट है वो यहाँ पर देखिए लोअर और हायर की बात होगी, यानी अब हम कंपैरिजन करेंगे 2020 को 2019 से। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि लॉन्ग टर्म डेप्ट करंट ईयर का पिछले साल की अपेक्षा लोअर होना चाहिए, उससे कम होना चाहिए। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि क्या हुआ है, लॉन्ग टर्म डेप्ट रेशियो जो है वो 12.08 है करंट ईयर में, जबकि लास्ट ईयर ये 11.45 था, यानी कि ये बढ़ गया है, जबकि होना चाहिए था इसको कम। तो ये आप देख लीजिएगा डाटा। तो इस प्रकार से हम देख रहे हैं कि कंपनी ने क्राइटेरिया को फुलफिल नहीं किया, इसलिए हम कंपनी को देते हैं इसमें 0 पॉइंट। अब हम आते हैं higher current ratio in current year, यानी कि जो करंट रेशियो है वो प्रेजेंट ईयर में हायर होना चाहिए, पिछले साल से ज्यादा होना चाहिए। तो हम यहाँ पर देख रहे हैं कि current ratio in the current year वो 1.09% ही है केवल, जबकि पिछले साल ये 24.53 था, जो कि आप यहाँ पर डाटा में देख रहे हैं। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि कंपनी ने इस क्राइटेरिया को भी फुलफिल नहीं किया, तो यहाँ पर भी कंपनी को मिलते हैं 0 पॉइंट। अब हम आते हैं लीवरेज पर कि lack of shares dilution. Share dilution का मतलब है कि यदि कंपनी ने कोई नया इक्विटी शेयर इशू किए हों, तो यदि कोई कंपनी नया इक्विटी शेयर इशू करती है, इसका मतलब वो कंपनी के शेयर को डाइल्यूट कर रही है और वहां पर उसको 0 पॉइंट मिलता है। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि क्या कंपनी ने कोई नए शेयर इशू किए हैं। तो यहाँ पर मैंने उनके डाटा को चेक किया और मैंने पाया कि किसी भी तरह का इन्होंने नया शेयर इश्यू नहीं किया है, इसलिए हम यहाँ पर कंपनी को देते हैं 1 पॉइंट। इस तरह से हम देख रहे हैं कि लीवरेज में इसको 1 पॉइंट मिलता है। अब देखते हैं हम क्या पोजीशन है दूसरे राउंड के बाद। दूसरे राउंड के बाद में यहाँ पर लीवरेज में इसको 1 पॉइंट मिल रहा है और ये टोटल जो पॉइंट हो गए हैं इसके 3 पॉइंट्स हो गए हैं 2 राउंड्स के बाद। अब केवल एक राउंड बाकी है जिसमें कि 2 क्राइटेरिया है और ये कैटेगरी है ऑपरेशन एफिशिएंसी की। तो हम देखते हैं ऑपरेशनल एफिशिएंसी में 2 क्राइटेरिया कौन कौन से हैं। सबसे पहला क्राइटेरिया है हायर ग्रॉस मार्जिन, यानी कि जो ग्रॉस मार्जिन है या ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन है वो पिछले साल की अपेक्षा ज्यादा होना चाहिए। देखते हैं कि क्या ऐसा हुआ है। तो यहाँ पर जो पिछले साल इसका ग्रॉस प्रॉफिट मार्जिन था वो 96.93% था, जबकि इस साल ये केवल 88.34 है, जबकि यहाँ पर ज्यादा होना चाहिए, यानी कि कंपनी ने ये क्राइटेरिया को फुलफिल नहीं किया है और हम कंपनी को देते हैं इसमें 0 पॉइंट। तो कंपनी इसमें 0 पॉइंट लेकर के हमने इसको दिया है। अब हम आते हैं ऑपरेशनल एफिशिएंसी के दूसरे क्राइटेरिया और हमारे एनालिसिस के अंतिम क्राइटेरिया में, जो कि है हायर एसेट टर्नओवर रेशियो, यानी एसेट टर्नओवर रेशियो पिछले साल की अपेक्षा ज्यादा होना चाहिए। तो क्या होता है देखिएगा, यहाँ पर जो एसेट टर्नओवर रेशियो है इस साल मार्च 2020 में वो 8.95 है और पिछले साल ये 8.60 था, यानी कि इस बार ये बढ़ गया है। ये आप देख रहे हैं डाटा में। तो यहाँ पर हम कंपनी को देते हैं 1 पॉइंट क्योंकि इसने ये कंडीशन को फुलफिल कर लिया है। इस तरह से ऑपरेशनल एफिशिएंसी में कंपनी को 1 पॉइंट मिलता है और हमारे तीसरे और फाइनल राउंड में कंपनी को हमने 1 पॉइंट और दिया। इस तरह से हम देख रहे हैं कि कंपनी की जो Piotroski score है वो 4 हो गया है टोटल। तो यहाँ पर जैसा कि मैंने आपको बताया था कि कंपनी ने बहुत अच्छा परफॉर्म नहीं किया है और कंपनी का जो फंडामेंटल्स हैं वो एक एवरेज कहे जा सकते हैं, लोअर टू एवरेज इसके फंडामेंटल्स हैं, काफ़ी ज़्यादा वीक है। उसका रीज़न मैंने आपको बताया ही, क्योंकि यहाँ पर लीवरेज इनका ठीक नहीं हुआ है और इनके प्रॉफिटेबिलिटी में भी इनका जो कैश फ्लो था वो निगेटिव था, काफ़ी बड़े अमाउंट से इनका कैश फ्लो निगेटिव था। साथ में इनकी ऑपरेशनल एफिशिएंसी भी ठीक नहीं थी और इनका करंट रेशियो ज़्यादा नहीं था। तो ये था एक analysis power finance corporation limited का, जो कि हमने Piotroski score के थ्रू निकाला है और हमने देखा है कि power finance corporation limited fundamentally एक वीक टू एवरेज कंपनी है और इसलिए ये आप देख रहे हैं कि इसके शेयर्स में भी बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं है पार्टिसिपेंट्स का, और क्योंकि इस पर जो फाइनेंशियल और लीवरेज बर्डन है वो बहुत ज़्यादा है। फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा? यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिए, और यदि आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। Thank you.